तो दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं Robo Order की Robo Order एक ऐसा चमतकारिक Order जिसमें एक ही साथ आप 3 Order लगा सकते हैं जी हाँ दोस्तो एक ही साथ आप Buy करके उसमें Stop Loss और Profit Booking का Order लगा सकते हैं दोस्तो और ये सिर्फ आप कर सकते हैं Robo Order में अगर आप अलग से किसी भी stock को buy करके या किसी भी index को buy करके stop loss लगाएंगे और profit booking order लगाएंगे तो वो नहीं लगेगा एक ही इन में से लग सकता है एक साथ आपको दोनों लगाने है तो आपको robo order का इस्तेमाल ही करना पड़ेगा robo order के बारे में काफी सारे वीडियो मैंने पहले भी बनाये थे लेकिन अभी क्या हुआ है दोस्तो अभी robo order में थोड़ा सा change आया है क्या change आया है क्या क्या बदला है robo order के अंदर क्या कैसे आपको robo order लगाना है वो सारा कुछ आज मैं आपको live दिखाऊंगा जी हां दोस्तो आज मैं आपको एक नहीं बलकि दो lot एक साथ robo order में buy करके दिखाऊंगा फिर दिखाऊंगा कैसे उसको edit करना है साथी साथ मैं ये भी दिखाऊंगा कि उससे exit कैसे करना है काफी साही लोग ये पूछते हैं अगर हमें target आए बिना exit करना है तो कैसे exit करेंगे और इसके साथ ही दोस्तो आपको मैं trailing stop loss भी दिखाऊंगा कि trailing stop loss का use भी robo order में हम कैसे करते हैं दोस्तो तो दोस्तो इससे पहले मैं आपको live screen पे लेके जाऊं मैं आपको तीन चीज़ें clear कर दूँ robo order के बारे में सबसे ज़्यादा सवाल मेरे पास आते हैं robo order के लेके तो इन चीन चीज़ों के बारे में ही आते हैं नमबर एक ये कि काफी लोग complain करते हैं कि robo order हमें दिखाई ही नहीं देता क्या robo order को angel one ने discontinue कर दिया है मैं आपको बताता हूं दोस्तो इसका सिर्फ और सिर्फ एक ही कारण हो सकता है वो कारण ये या तो आप robo order को market के बाद देख रहे होंगे बंद होने के बाद या फिर आप delivery select करके carry forward select करके robo order देख रहे होंगे इसलिए वो दिखाई नहीं देता है एक चीज में बिल्कुल clear कर दो दोस्तो यहाँ पे robo order सिर्फ और सिर्फ intraday के लिए है अगर intraday के बाद आप देखेंगे market बंद होने के बाद देखेंगे तो दिखाई नहीं देगा जैसे call है bank nifty का वो चल रहा है अभी 200 पे और मुझे buy करना है 210 पे तो क्या हम यह robo order में कर सकते हैं तो इस सवाल का जवाब है नहीं दोस्तो आप नहीं कर सकते हैं आप current price पे ही robo order को buy कर सकते हैं robo order आप limit पे ही ले सकते हैं दोस्तो तीसरा सवाल दोस्तो तीसरा सवाल मुझसे यह पूछा जाता है क्या robo order एक बार हमने लगा दिया तो उसके बीच में से हम exit कर सकते हैं मतलब target भी नहीं आया stop loss भी हिट नहीं हुआ तो उसके बीच से हम निकल सकते हैं जी हाँ दोस्तो बिलकुल आप exit ले सकते हैं जब भी आप चाहें तभी आप exit ले सकते हैं पहले क्या था दोस्तो कि आप अपना price लगा के exit ले सकते थे लेकिन अभी क्या है अभी अगर आपको बीच में exit लेना है तो आपको market price पे ही exit ल येर हो जाती हैं दोस्तों चलिए दोस्तों अब आपको लाइव मार्ट के अंदर लेके चलता हूं दिखाता हूं कैसे दो लॉट में रोबो ओर्डर हम एक्जिक्यूट करेंगे और कैसे उसके बीच में से बिना टारगेट आई ही उसमें से एक्जिट लेंगे तो दोस्तों लिए मैं आपको दिखाता हूं कैसे हम रोबो ओर्डर एंजल वन में लगाएंगे नए तरीकी से कैसे रोबो ओर्डर हम लगाते हैं तो बैंक निफ्टी का मैंने कॉल और पुट यहां पर सेलेक्ट करके रखा है मुझे यहां से लग रहा है कि मार्केट उपर जा सकता है निफ्टी उपर जा सकता है तो मैं बाय का यहां पर रोबो ओर्डर लगाऊंगा दोस्तों तो मैं इस पर क्लिक करूँगा कॉल पर कॉल पर मैंने क्लिक किया यहां से मैं चला जाऊंगा बाय पर बाय में जाके मैं दो लॉट यहां पर पहले मैं अक्सर एक लॉट में लग इंट्राडे पे जाएंगे तो आपको और दिखाई देगा काफी सारे लोग इस सवाल उन्हें पूछते हैं को रोबोडर दिखाई ही नहीं देता या फिर रोबोडर बंद कर दिया हुए सलेक्ट करने के बाद मैं यहां पर लिमिट प्राइस डाल दूँगा दोस्तो, limit price डाल देता हूँ 207 का, इसके बाद stop loss price, अब यहाँ पे change हुआ है दोस्तो, पहले क्या था, पहले आपको यहाँ पे point डालने होते थे, point मलब 207 पे आप खरीद रहे हैं, stop loss आपको 10 point का लेना है, तो यहाँ पे आपको 10 point डालने पड़ते थे, इसी करूँगा दोस्तो, मैं अभी यहाँ पे actual price डालना पड़ेगा, मलब 207 का, मैं ले रहा हूँ, तो stop loss में लगाँगा 200 का, और target price में लगाँगा 220 का, ठीक है दोस्तो, इस तरीके से आप अपना robot replace कर सकते हैं, trailing stop loss jump price, यह क्या है दोस्तो, बता देता हूँ दुबारा से, इ हो जाएगा, उसके बाद जैसे ही, एक दो रुपया, दो रुपया उपर जाएगा, तो जो stop loss है, यह भी 2 रुपय उपर आ जाएगा, target revise नहीं होगा, target 220 पर ही रहेगा, लेकिन जैसे ही 209 पर जाएगा, stop loss price 202 हो जाएगा, 211 पर जाएगा, stop loss price 204 हो जाएगा, इस तरीके स आया, तो stop loss price नीचे नहीं आएगा, यह वहीं पर रहेगा, यह चीज आपको ध्यान रखनी है, तो इसको भी मैं यहाँ पर आपको लगा के दिखा देता हूँ, इसको मैं 5 कर देता हूँ, यह 207 चल रहा है दोस्तो, इसको थोड़ा सा और नीचे कर देते हैं, 206 कर देते है और stop loss price 200 से कम करके 190 कर देते हैं, और target price 220 कर देते हैं दोस्तो, तो अब इसके बाद मुझे क्या करना है, तो देखे इसमें पूरा margin दिखा रहा है कि 6186 margin चाहिए, चार्जिस भी इसमें दिखा रहा है कितने चार्जिस लगेंगे, इसके बाद इसमें available margin भी दिखा रहा है यहां पे, ठीक है दोस्तो तो इसको आप market पे भी ले सकते, market पे आप नहीं ले सकते, दोस्तो सिर्फ limit पे यह आपको लेना पड़ेगा, तो मैं यहां पे place buy order पे click कर देता हूँ, place, confirm, यह देखिए order यहां पे मेरा लग गया, 211 का मेरा order है, 211 पे जैसे यह जाएगा, वहा order लग गया यहां पे, और एक यहां पे sell का order लग गया, जो target order है, दोनों आपको दिखाई दे रहे होंगे, मैंने सिर्फ आपको दिखाने के लिए लगाया है, इसलिए मैं इसको अब यहां से exit कर दूँगा, इसको आप edit भी कर सकते हैं, यहां पे जाके आप चाहें तो इसक आप edit कर सकते हैं, इसको 195 कर सकते हैं, ठीक है दोस्तो, confirm, और target order है, इसको भी आप edit कर सकते हैं, 220 है, इसको edit कर के आप 212 कर सकते हैं, confirm, तो देखें, दो order लगे रहेंगे, जो भी order पहले hit होगा, उसी time दूसरा order यहां पे cancel हो जाएगा, अब काफी लोग यह पूछते हैं, क तो किसी भी order पे जाके, मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे आपको exit करना है, select कीजिए, selector के यहां पे exit पे click करेंगे, तो यहां से आप exit हो सकते हैं, फिलाल थोड़ा इंतजार करते हैं, position में जाके देखेंगे, यहां पे आपको दिखाई दे जाएगा, देखेंगे, यहा पे मैं exit करूँ, target order पे जाके करता हूँ, edit order, exit, देखेंगे, यहां पे आप जाके भी exit कर सकते हैं, अगर आप yes करेंगे, तो market पे execute हो जाएगा, दोस्तों यहां से, दूसा तरीका क्या है, मैं इसका जो target है, इसको revise कर देता हूँ, edit order, इसको 210 कर देता हूँ, confirm, यह देखें exit यहां से हो गया, दोस्तों, तो इस तरीके से आप इसके अंदर से exit कर सकते हैं, position में जाके देखेंगे, तो यहां पे दिखाई नहीं देगा, आप देख सकते हैं, open order में जाके, order history में जाके देखेंगे, तो यह पता लग जाएगा, कि 211 पे exit हो गया, 206 पे buy हुआ था, औ तो इस तरीके से आप रोब order से exit कर सकते हैं, अगर आप pending order में जाके exit करेंगे, तो आपको exit market पे ही करना पड़ेगा, limit पे नहीं होगा, यह भी कुछ changes हुए हैं, पहले आप limit पे भी exit कर सकते थे, लेकिन अब market पे ही यह exit होगा दोस्तों, तो यह था दोस्तों, रोब order के ब पशकार, सस्रियकाल, खुदा आफिज और जाये इंद